नमस्कार, आप देख रहे हैं मेरा देश मेरा गांव। ये वो कार्यक्रम जिसके जरिए हम एक मुहिम लेकर चल रहे हैं, गांव-गांव तक पहुंचने की हमारी कोशिश, हमारा प्रयास। इसके पीछे का मकसद बिल्कुल साफ है कि शहर की चकाचौंध से दूर विकास के दावों के इतर गांव की तकदीर और तस्वीर क्या है, वहां के बाशिंदों की जो समस्याएं हैं, क्या जनप्रतिनिधि उन समस्याओं का समाधान कर पाते हैं? दावे धरातल पर हकीकत में कितने हैं, यह अपने आप में एक अहम सवाल है। और इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द हमारी कोशिश ये होती है कि सेतु का काम बनके हुक्मरानों तक उन समस्याओं के समाधान की एक कोशिश करें। इसलिए इस कार्यक्रम का हिस्सा बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, उत्तराखंड क्रांति दल, कोई राजनीतिक दल नहीं होता है। हमारी कोशिश होती है कि जो गांव के बाशिंदे हैं, ग्राम प्रधान हैं, उनको इस कार्यक्रम का हिस्सा बनाएं, स्थानीय लोगों को इस कार्यक्रम का हिस्सा बनाएं। हमारे जो ग्राउंड जीरो पर काम कर रहे संवाददाता हैं वो इस कार्यक्रम का हिस्सा बने, ताकि वो बता पाएं कि उनके क्षेत्र की समस्याएं क्या हैं। हम तमाम विधानसभाओं का उत्तराखंड में दौरा कर चुके हैं। uttar pradesh में भी लगातार हमारी ये कोशिश जारी है। और अगर उत्तराखंड के संदर्भ में बात की जाए तो तमाम मंत्रियों के विधानसभा क्षेत्र में हमने ये कार्यक्रम किए, वहां के लोगों को जोड़ा, गांव वालों से जाना, ग्राम प्रधानों से पूछा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, ये तमाम दावे जो किए जाते हैं विकास के, वो कितने हकीकत में हैं। हम कोटद्वार गए, हम चौबट्टा खाल गए, हम श्रीनगर गए, यहां तक कि खटीमा के विधानसभा क्षेत्र में भी एक कार्यक्रम हमने किया, जहां मुख्यमंत्री का विधानसभा क्षेत्र है। जाना कि आखिरकार विकास को लेकर जो दावे किए गए उसकी हकीकत क्या है। और आज उन्हीं तमाम दावों के इतर एक और विधानसभा का आज हम जिक्र करेंगे। वो विधानसभा के साथ साथ एक अपने आप में जिला भी है। मैं बात पौड़ी की कर रहा हूं। पौड़ी अपने आप में राजनीतिक लिहाज से बहुत खास है। पौड़ी का अपना एक वजूद है और पहाड़ के परिप्रेक्ष्य में पौड़ी राजनीतिक लिहाज से काफी महत्वपूर्ण है। लेकिन पौड़ी में इन दिनों एक अजीब की कश्मकश है। पौड़ी में महिलाएं विरोध कर रही हैं, नाराजगी का इजहार कर रही हैं। एक टॉवर की समस्या भी है जो मुंह बाहे खड़ी हुई है। और इतना ही नहीं, विधायक लापता के पोस्टर भी इन दिनों पौड़ी में चस्पा है। लेकिन पौड़ी की तस्वीर है कैसी, यह अपने आप में एक अहम सवाल है, क्योंकि राजनीतिक दलों का यही कहना है कि पौड़ी का विकास हुआ है, लेकिन क्या वाकई में पौड़ी का विकास हुआ है? क्या पलायन की जो सबसे बड़ी समस्या पौड़ी के भीतर थी, क्या वो खत्म हो चुकी है? पौड़ी का कल्याण को लेकर आखिरकार राजनीतिक दलों ने किया क्या, वहां की तस्वीर क्या है? सीधा रुख करेंगे। इस वक्त आपको बता दें जो हमारे साथ मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे भी आपको रूबरू करवाएंगे, लेकिन सबसे पहले मेरे साथ मेरे सहयोगी भगवान सिंह इस कार्यक्रम का हिस्सा बन चुके हैं, जो कि ग्राउंड जीरो पर लगातार क्या हालात हैं पौड़ी के वो आप तक पहुंचाते हैं। और ये विरोध की तस्वीरें भी आप देख रहे हैं जहां पर महिलाएं खुद अपनी नाराजगी का इजहार कर रही हैं, क्योंकि चुनाव भी नजदीक है तो हर किसी को उम्मीद होती है कि उनका काम, उनके क्षेत्र का कुछ विकास हो जाए जो साढ़े चार साल पांच सालों में नहीं हुआ। भगवान जी, मैं आपसे जानना चाह रहा था, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत और नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आपको भी। आप हमारे एक बेहतरीन कमांडर हैं, सहयोगी हैं, जो ग्राउंड जीरो पर इस कोरोना काल में News World India की टीम का झंडा उठाए हुए हैं। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस कोरोना काल में परिवार को भी सुरक्षित रखें और खुद भी सुरक्षित रहें। भगवान जी, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे तो पौड़ी के क्या है हालात और क्यों महिलाएं हैं इतनी नाराज, जरा बताइए भगवान जी।
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं जो कि ये मामला है जो पौड़ी विधानसभा का, जो कि वर्तमान के विधायक मुकेश कोहली है, वहां पे लगातार क्षेत्र में जहां पे बताया जा रहा है कि लापता के जो पोस्टर है, वहां की स्थानीय लोगों की दो चीजें मांगे, एक तो रोड की मांगे है और एक नेटवर्क है। जिस तरह से भाजपा की सरकार कहते हैं डिजिटल इंडिया की बात करती है, लेकिन अगर ना डिजिटल इंडिया की बात करें तो वहां पे अगर ना डिजिटल नहीं हो पा रहा है तो क्या इससे सवाल खड़े जरूर होते हैं। और वही बात रहे तो यहाँ पे स्वास्थ्य विभाग की स्वास्थ्य विभाग की स्थिति भी इसी तरह से डामाडोल हो रखी है।
स्वास्थ्य विभाग की स्थिति डामाडोल है, सड़क और नेटवर्क का जिक्र कर रहे हैं। मैं सबसे पहले नेटवर्क की बात कर लूं, ये नेटवर्क टावर वाला किस्सा क्या है भगवान जी, जो आप पौड़ी की महिलाएं सड़कों पर उतर रही हैं, जरा ये भी हमारे दर्शकों को बताइए।
बिल्कुल, नेटवर्क की बात करें तो वहां पे पौड़ी विधानसभा की बात करें, क्योंकि वर्तमान के विधायक मुकेश कोहली है, लगातार हम क्षेत्र में भ्रमण में रहते हैं। तो कल ही मैं बताऊं आपको, मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, लेकिन जब नेटवर्क की बात करें तो वो वही कहते हैं कि डिजिटल हो जाएगा हो जाएगा, हमारा एक एक जगह ना हो तो उससे कहीं ना कहीं।
हम्म
तो मेरे साथ यहाँ पे कुछ मेरे सहयोगी है अम्बेश पंत है, थोड़ा वो भी आपको बताएंगे, क्योंकि पौड़ी विधानसभा के बारे में बिल्कुल बेहतरी से जानते हैं और उनसे मैं संपर्क कराऊंगा आपका कि किस तरह से जो यहाँ की पौड़ी विधानसभा की बात करें तो किस तरह से पौड़ी विधानसभा की है।
जी
तो अम्बेश भाई, आप सबसे पहले तो आपका न्यूज वर्ल्ड में स्वागत है। तो किस तरह से देखते हैं आप यहाँ की समस्या पौड़ी विधानसभा की नेटवर्क के लिए?
जी। देखिए, नेटवर्क की समस्या आज सबसे बड़ी समस्या है और जिस तरह से हम लोग इक्कीसवीं सदी में जी रहे हैं, तो इस समय जो कोविड काल में सबसे ज्यादा जो ऑनलाइन, चाहे वो स्टडी को लेकर के हो, सारे शैक्षणिक संस्थान जो हुए वो ऑनलाइन वहाँ पे स्टडी संचालित हुई।
हम्म
तो नेटवर्क एक सबसे बड़ी जो डिमांड है। लेकिन आज दुर्भाग्य ये है कि ग्रामीण क्षेत्रों में, पौड़ी जिले की अगर मैं बात करूं तो साठ प्रतिशत क्षेत्र ऐसा है जहां पे नेटवर्क कनेक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं आती। इंटरनेट तो छोड़िए आप, वहां पे जो बात करने के लिए सिग्नल तक नहीं आते। तो बहुत बुरी स्थिति है नेटवर्क कनेक्टिविटी की। और भाजपा ही डिजिटल इंडिया की बात करती है, क्या बात करती है।
पंत जी, पंत जी एक बात आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि आप लोग ग्राउंड जीरो पर काम कर रहे हैं, आप ये कौन से ऐसे विधानसभा क्षेत्र में कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर बिल्कुल नेटवर्क नहीं आता और ये महिलाएं इस बात को लेकर भी नाराज हैं?
जी देखिए, पौड़ी जिले की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे छह विधानसभाएं हैं। पौड़ी विधानसभा है, श्रीनगर है, चौबट्टाखाल है, यहाँ पे यमकेश्वर है, आपका लैंसडाउन है, कोटद्वार है।
जी। हम्म
कोटद्वार को छोड़ करके जितनी बाकी की पांच विधानसभाएं हैं, चाहे वो लैंसडाउन का क्षेत्र हो गया, यमकेश्वर हो गया, द्वारीखाल हो गया, वहाँ पे अभी जो वहाँ की स्थानीय विधायक है ऋतु खंडूड़ी, उसका कहना है, उसने बड़े बड़े पोस्टर लगवाए हैं कि उन्होंने अठारह टावर लगा दिए।
हम्म
जब हमने उनसे सवाल किया तो वो कह रहे अठारह से ज्यादा लगा दिया।
हम्म
जब हमने पूरी विधानसभा में देखा, हम लोग गए तो वहां पे एक भी नेटवर्क नहीं लगा है। एक जियो का टावर अभी लगा है जो वहाँ के जो ब्लॉक प्रमुख है महेंद्र राणा जी को द्वारा लगाया गया।
हाँ
बाकी लैंसडाउन की अगर मैं बात करूं तो वहाँ पे विधायक दिलीप रावत महंत है, वो कहते हैं कि जरूरत ही नहीं है नेटवर्क की, लोग शांति में रहना चाहते हैं।
जी।
तो तमाम तरीके।
अच्छा, कौन ये दिलीप रावत जी बोलते हैं लैंसडाउन वाले?
जी बिल्कुल, वो बोलते हैं कि वहाँ पे जरूरत ही नहीं है, बहुत अच्छी कनेक्टिविटी है। मैं आपको एक चीज और बताता हूँ, जो लैंसडाउन का क्षेत्र है वो दिल्ली एन सी आर से बहुत पास पड़ता है, कोटद्वार से बिल्कुल जुड़ा हुआ है।
जी।
वर्क फ्रॉम होम में सबसे ज्यादा पसंदीदा जो एन सी आर के जो लोग थे हमारे, जो I T sector में काम करते थे हमारे लड़के, उनका पसंदीदा क्षेत्र है।
हम्म
लेकिन वहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिविटी ना होने की वजह से उनको फिर से जाना पड़ा, लॉकडाउन टाइम पे वापस जाना पड़ा। अगर यहाँ पे कनेक्टिविटी जोड़ दी जाए तो मुझे लगता है कि जो हमारे पचास परसेंट जो बच्चे I T sector में काम कर रहे हैं, दिल्ली, गुड़गांव, एन सी आर, जो नोएडा वगैरह, तो यहाँ पे आकर के काम करेंगे।
हम्म जी।
लेकिन दुर्भाग्य ये है कि यहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिविटी बहुत अच्छी नहीं, जैसे मैंने पहले भी बताया कि यहाँ पे बात करने के लिए सिग्नल नहीं आता, तो इंटरनेट कनेक्टिविटी की तो बहुत बड़ी दूर की बात है।
हम्म नहीं पंची, मैं एक बात जानना चाह रहा था, क्योंकि आपने कहा ये सबसे बड़ी समस्या है पौड़ी की, जो नेटवर्क कनेक्टिविटी। यहां से तो कई बड़े बड़े दिग्गज चुनाव लड़े हैं ना सर, कुछ तो जीते भी हैं और कुछ तो अब अलग विधानसभा की ओर कूच भी कर रहे हैं, पलायन कर रहे हैं। मैं एक बात जानना चाह रहा हूं, इतने तमाम दिग्गजों की फौज नेटवर्क क्यों नहीं ला पाई, ये क्या वजह है, मैं समझ नहीं पाया।
आप, आपने बहुत सही सवाल किया कि दिग्गज एक्चुअल हम लोग मानते हैं, मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं उनको दिग्गज नहीं मानता। जब उनके पास विजन ही नहीं है, विजनरी नहीं है वो।
हम्म
अब यहाँ के जो सांसद हैं, गढ़वाल सांसद हमारे तीरथ सिंह रावत जी हैं, आप उनके बयान खुद सुने कि किस तरीके की बयानबाजी उन्होंने करी।
जी
तीन चार तीन महीने उनको मुख्यमंत्री का पद दिया गया।
नहीं नहीं, मैं फटी जीन्स में नहीं जाना चाह रहा अभी, मैं सिर्फ इतना जानना चाह रहा था पंत जी आ, कि जी हम्म
मैं बात विजन की कर रहा हूँ, मैं मैं बात ना विजन की कर रहा हूँ। मैं उनकी फटी जीन्स या जो बयान दिए उन पे मैं भी बात नहीं करना चाह रहा हूँ। मेरा कहना यह है कि आप गढ़वाल सांसद हैं और गढ़वाल का क्षेत्र है, एक लंबी चौड़ी यहाँ पे संसदीय क्षेत्र है।
हम्म
ये एक सांसद के पास एक विजन होना चाहिए था कि आपकी वो इसी सड़कों से गुजरते हैं। कई बार हम लोग फोन पे बात करते हैं तो वो खुद कहते हैं कि सिग्नल नहीं आ रहा, मैं बाद में बात करूंगा। अब आप सोचिए, जब सांसद जो हमारे संसद में हमारा प्रतिनिधित्व कर रहे हैं वो इस बात करते भी हैं, लेकिन विजन ही नहीं है।
हम्म
तो मैं तो उनको दिग्गज नहीं मानता। मैं ये कहता हूँ कि जो जनता है वो हर बार भूल करती है, वो हर बार बीजेपी को यहाँ से वोट दे देती है और सांसद भी उन्हीं की पार्टी का बनाती है, विधायक भी उन्हीं के चुनते हैं, सरकार भी उन्हीं की है और उन्हीं की सरकार डिजिटल इंडिया की बात करती है, कैशलेस की बात करती है।
हम्म
तो बहुत बुरा हाल है। मैंने तो पांच साल
अच्छा पंत जी, आप ये तो बता रहे हैं कि नेटवर्क की समस्या है, पूरे पौड़ी में समस्या है ये, और सिर्फ अगर मैं कोटद्वार को छोड़ दूं तो वहां पर समस्याएं समस्याएं हैं। लेकिन एक बात मैं आपसे सड़कों का हाल जानना चाहूंगा, सड़कों को लेकर क्या स्थिति है वहां?
सर सड़कों की तो अब मैं क्या बताऊं, बहुत बदहाल स्थिति है। मैं आपको बता दूं, अभी एन एच का एक प्रोजेक्ट चल रहा है जो गुमखाल से लेकर के दो, यहाँ पे एक जगह है अगरोड़ा।
जी।
अब जहाँ स्लाइडिंग जोन है वहां पे तो वो पुस्ता लगा नहीं रहे, लेकिन वो छोटे छोटे उस पे, क्योंकि उनको अपना काम पूरा करना है। तो यहाँ पे ना पूरी तरह से एक, मैं क्या कहूँ, विजनर विजनरी गवर्नमेंट नहीं है।
हम्म
सड़कों की स्थिति बहुत बुरी है। क्या आप यमकेश्वर विधानसभा में चले जाइए, ऋतु खंडूड़ी जी में जो भूतपूर्व हमारे सी एम थे उनकी बिटिया वहां से विधायक है।
हम्म हम्म
आप चाहे लैंसडाउन विधानसभा में चले जाइए, ये सिर्फ क्या करते हैं कि इलेक्शन के टाइम पे ये रोडें कटवा देते हैं। जो जगह जगह विधायक जिससे रोडें कटती हैं उनका उद्घाटन हो जाता है, शिलान्यास हो जाता है और बोल दिया जाता है ठीक है, उनकी एम पी हो जाती है।
हम्म
उनकी कोई जो उसका अलाइनमेंट होता है उस पर कोई बात नहीं होती, वहां वाहन चलते ही नहीं। और यहाँ पे सैकड़ों ऐसी सड़कें हैं जो सिर्फ काट दी गई हैं, उनका लोकार्पण कर दिया गया है, लेकिन उस पर वाहन चलना बिल्कुल मुश्किल है।
हाँ,
एक चीज मैं और बता दूं आपको, पौड़ी से जो केंद्रीय विद्यालय की तरफ सड़क जाती है, उस सड़क कम से कम पौड़ी से केंद्रीय विद्यालय वहां पे करीब करीब पांच किलोमीटर दूर पे केंद्रीय विद्यालय बना है।
पौड़ी से। हम्म
सड़क पे बस के लिए वो रोड अभी उसकी परमिट ही नहीं है, मतलब बसें नहीं जा सकती। वहां पे हजारों बच्चे रोज बस से जाते हैं। कितना बड़ा खिलवाड़ है उन बच्चों के साथ में। आप उस रोड तक को पास नहीं करा पाए, उस पर पेंटिंग होती बाद में है, उखड़ पहले जाती है। तो तमाम मतलब सिर्फ काम ही इसलिए होता है कि वो रोड जल्दी से जल्दी उखड़े ताकि दोबारा टेंडर निकले और जो जनता है उसके पैसे का दुरुपयोग हो। कमीशन खोरी आप जानते हैं, पौड़ी में तो विधायक जी पे पच्चीस परसेंट के आरोप पहले ही लगाए थे उन्हीं के कार्यकर्ता ने, हम भी नहीं कह रहे इस बात।
हम्म
है ना। तो बहुत बदहाल स्थिति है। और अब क्या बताऊं मैं, इस बार अगर जनता बदलती,
अच्छा, विधायक जी लापता है क्या आजकल? वो पोस्टर वोस्टर देख रहा था मैं
विधायक जी लापता नहीं है। विधायक जी किस विधानसभा की बात कर रहे हैं आप?
पौड़ी पौड़ी।
पौड़ी की। पौड़ी में क्या विधायक जी, मुकेश कोहली की बात कर रहा हूं।
आप
एक विधायक तो देहरादून में ही रहते हैं, वो तो मुझे मालूम है, वो देहरादून में ही रहते हैं, वो कभी कभी कोटद्वार जाते हैं, वो तो मुझे मालूम है।
मैं मुकेश नहीं, मैं आपको बता दूं, मुकेश कोहली अब लगातार क्षेत्र में रहना उन्होंने शुरू कर दिया है। उनको पता है कि चुनाव का प्रेशर है और बहुत ज्यादा नेगेटिव है लोगों की तरफ से, उन्हीं की पार्टी उनका विरोध कर रही है, है ना।
हम्म
तो अब क्या है कि वो रहे भी अगर क्षेत्र में तो सर्किट हाउस है, मेरे ख्याल से आज तक जब से वो विधायक बने सर्किट हाउस का उन्होंने कमरा ही नहीं छोड़ा। अब आप पर्यटक की बात करते हैं, आप खिरसू श्रीनगर विधानसभा की बात करते हैं, वहाँ पे फॉरेस्ट का एक बहुत बढ़िया बंगला है, लेकिन वो वी I P के लिए हमेशा बुक होता है और वहाँ पे कोई नहीं जाता, सिर्फ बी जे पी के कार्यकर्ता वहाँ पे जाते हैं, बाकी कोई नहीं जाता, जबकि उससे एक बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो सकता था।
हम्म
तो उन्होंने सर्किट हाउस पे तो जैसे कब्जा ही कर दिया था। तो अब वो एक तारीख से अलग एक कमरा लेकर के रहने लगे, क्योंकि उनको पता है कि अब
ओके। अच्छा, ये जो आप सड़कों का बता रहे हैं पंत जी, ये कौन कौन सी ऐसी आ, मतलब विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पे सड़कों का हाल सबसे ज्यादा बुरा है?
जी जी
क्योंकि आपने जिक्र किया यमकेश्वर का जहां पर ऋतु खंडूरी है विधायक, और आपने जिक्र किया लैंसडाउन का जहां से दिलीप रावत मेरे ख्याल से विधायक हैं।
जी
ये दोनों, और ऋतु खंडूरी का यह है कि पूर्व मुख्यमंत्री भुवन चंद खंडूरी जी की बेटी हैं वो।
जी जी जी
तो मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि क्या ये दोनों विधानसभा क्षेत्रों में सड़कों का हाल बेहाल है या फिर पूरे पौड़ी में?
जी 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 देखिए, मैं आपको बता दूं, आ, इन दोनों विधानसभाओं में नहीं, आप दूर मत जाइए, कोटद्वार विधानसभा का जो एरिया है दुगड्डा, उसे एक चूना धारा एक जगह है वहां पे, एन एच का है कोटद्वार
अच्छा, कोटद्वार, कोटद्वार तो बहुत बड़े दिग्गज विधायक, अब वो पता नहीं वहां से लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, डाउट है, क्योंकि वो लड़ते नहीं है वहां से कभी।
तो
मतलब उस विधानसभा जिससे लड़े चुनाव जीते और अगली बार दूसरी, वहां पे भी कुछ नहीं हुआ।
जी जी मैं आपको बता दूं, देखो दिग्गज हमने इनको बना रखा, हम लोग बार बार सत्ता में इनको लेकर के आ जाते हैं तो दिग्गज ही हो जाते हैं।
नहीं नहीं पंत जी, पंत जी वो वो कहते हैं मैं जूते की नोक पे रखता हूं मंत्रालय, और फिर वो कहते हैं कि चुनौती देकर कहता हूं दस दिन पहले बता देना कहां चुनाव लड़ना, मैं चुनाव जीत के दिखा दूंगा।
एक्चुअल
तो फिर खैर वो एक अलग विषय है।
बिल्कुल सच्चाई है। देखिए वो कहते हैं ना कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती, तो वो पिछले साल से मतलब यू पी गवर्नमेंट से ही वो होता आ रहा है।
हम्म
वो जिस विधानसभा में जाते हैं वहां विधायक बन जाते हैं, ये तो सच में कोई नहीं है।
हाँ, तो मैं को आप ये कह रहे हैं कि सब पूरी विधानसभाओं में, सभी विधानसभाओं में यही हाल है पौड़ी की।
पूरी पौड़ी की विधानसभा में सब जगह यही हाल है। चाहे आप श्रीनगर धन सिंह रावत की विधानसभा में चले जाइए आप, इन्होंने सिर्फ घसियारी किट बांटी है। बाकी आप जब ये खिरसू से कनेक्टिंग रोड है उधर पैठानी साइड, हम लगातार उस सड़क पे आवाजाही होती है, इतनी बेकार उसकी कंडीशन है।
हम्म
कई बार हमने बोला भी उनको धन सिंह रावत जी को, लेकिन उनका ध्यान सिर्फ घसियारी किट बांटने पे, उनका ध्यान सिर्फ क्रिकेट की किटें बांटने का है, महिलाओं को ये जो कीर्तन मंडली की किट है उनको बांटने में।
हम्म
सड़क की स्थिति बिल्कुल पांच साल में बद से बदतर हुई है, एक भी सड़क दिखा दी।
हम्म
हाँ, नई सड़क इन्होंने जरूर कटिंग करी है, सिर्फ उसके विधायक निधि का जो शिलान्यास के लिए, बाकी कोई कनेक्टिंग वो बढ़िया नहीं है। हम लोग लगातार पहाड़ी क्षेत्रों में जाते रहते हैं, एक भी विधानसभा ऐसी नहीं जिसकी सड़क की स्थिति अच्छी है। आप कोटद्वार की बात करिए, कोटद्वार में डिग्री कॉलेज को जाने वाली जो सड़क है, आपकी जितने भी में जाने वाली जो कनेक्टिंग सड़कें हैं, क्योंकि वो उसका एरिया बहुत कम है कोटद्वार विधानसभा का, कनेक्ट सड़कें जो हैं वार्ड्स को अगर मैं बात करूं, चाहे वो वार्ड नंबर ग्यारह, वार्ड नंबर तैंतालीस में इतनी बुरी स्थिति है वहां पे, जो पांच साल पहले से भी ज्यादा बदतर हालात हुई है।
हम्म जी हम्म
पिछले पांच साल में सड़कों पे कोई काम नहीं हुआ है। जी।
सड़कों के परिप्रेक्ष्य में काम नहीं हुआ, आप बता रहे हैं कि तमाम विधानसभाओं का यही हाल है। एक भगवान जी, मैं आपसे एक बात जानना चाह रहा था कि पौड़ी के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि पंत जी बता रहे थे कि समस्याएं काफी हैं, लेकिन वहां जिस तरह के शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में हम जानना चाहेंगे आपसे, क्योंकि श्रीनगर भी है, कोटद्वार भी है, तो शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में कुछ हुआ है या फिर वहां भी ऐसे ही है हालात दावों की तरह?
जो अम्बेश भाई ने बताया, पंत जी ने बिल्कुल जायज बात बताई, क्योंकि इसमें कोई दोहराई की बात नहीं है। और मैं देखिए, मैं तो अगर ना देखो पत्रकार बोलता है तो वो क्या कहते हैं कि पत्रकार तो बढ़ा चढ़ा के करता है, लेकिन जो स्थानीय लोग होते हैं उस चीज को समझ सकते हैं। और मेरे साथ इस मौजूद है सीमा सजवान, जो कि सीमा सजवान पे भी आप अगर ना कुछ बात तो अगर, क्योंकि एक महिला है, क्योंकि कहा जाता है ना पहाड़ों में कि अगर ना महिला घर पे होती है तो तभी घर का चूल्हा सही टाइम से जल सकता है।
जी जी
तो मेरे साथ सीमा सजवान है, मैं सीमा सजवान जी से भी पूछना चाहूंगा, आप उनसे रिक्वेस्ट कर लीजिए जो भी आपको।
बिल्कुल जी। सीमा जी बताइए क्या हाल है पौड़ी के?
जी।
हमारे सहयोगी तो बता रहे हैं कि हाल बेहाल हैं, लेकिन आप मातृशक्ति है, सबसे पहले तो आपको प्रणाम हमारा। और हमारा News World India की ये मुहिम है कि हम आप लोगों तक पहुंचे, गांव-गांव तक पहुंचे और आप लोगों की समस्या उन जनप्रतिनिधियों तक पहुंचाएं जो कानों पर रुई डाल के सो रहे हैं। हमारी कोशिश है। सबसे पहले तो स्वागत आपका और नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। तो सजवान जी, कैसी है वहां पर पौड़ी की तस्वीर, जरा हमें बताइए।
जी, मैं चौबट्टाखाल विधानसभा से आती हूँ, जिला जिला पंचायत सदस्य हूँ, एकेश्वर कोटा वार्ड नंबर चौंतीस मेरी सीट है।
जी।
और मैं जी
चौबट्टा खाल, चौबट्टा खाल से तो बहुत बड़े बड़े दिग्गज चुनाव लड़े भी और जीते भी,
जी जी
मतलब जो भावी मुख्यमंत्री जिनका सपना है मुख्यमंत्री बनने का, आप उनकी सीट से आ रही हैं।
जी जी बिल्कुल।
आप बताइए क्या तस्वीर है वहां की?
तस्वीर की अगर मैं बात करूं तो तस्वीर बहुत खराब है।
हम्म
अगर मैं बात करूं हॉस्पिटल की, मैं अभी एक मुद्दा मैंने उठाया भी था, मैंने माननीय जो हमारे क्षेत्रीय विधायक हैं, मैंने उनसे कहा था कि मेरा एक छोटा सा मेरा क्षेत्र है, उसमें एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है किरखू, वहाँ पे एक भी कर्मचारी नहीं है, डॉक्टर नहीं है।
हम्म
कर्मचारी के नाम पे वहाँ पे एक सिर्फ सफाई कर्मी है। मैंने उनसे बार बार गुहार लगाई, मैंने स्वास्थ्य मंत्री जी से भी बार बार गुहार लगाई है, पर किसी को तैयार नहीं है।
हम्म
आप लगाइए कि मेरे क्षेत्र का हाल क्या होगा, कितनी पीड़ा है मेरे अंदर।
का हाँ, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बता रहे हैं आप चौबट्टा खाल में।
जी, किरखू
तो वहां क्या डॉक्टर की समस्या है या फिर क्या समस्या है?
वहाँ पे डॉक्टर ना तो डॉक्टर है, ना कोई फार्मासिस्ट है, ना कोई नर्स है। और मैं गई थी अपने एक प्रतिनिधिमंडल के साथ, तो मैंने सी एम ओ सर से कहा कि सर मेरे जो हॉस्पिटल है मेरे क्षेत्र में, तो उसकी स्थिति बहुत खराब है।
हम्म हम्म
तो उन्होंने एक डॉक्टर फिलहाल तो वहाँ पे दे दिए हैं, पर उनके बैठने के लिए कहीं भी जगह नहीं है। आप उस भवन की स्थिति देखेंगे तो बहुत जर्जर है, बहुत जर्जर।
अच्छा, चौबट्टा खाल तो रेल पुरुष मतलब विधायक तो वही है ना जो अपने आप को रेल पुरुष कहते हैं।
जी जी
हाँ, तो उन्होंने अपने क्षेत्र का, उनको तो मुख्यमंत्री बनना है, तो फिर अपने क्षेत्र का भी विकास नहीं किया क्या उन्होंने?
जी, मैं आपके माध्यम से कहूंगी कि उनको कहिएगा कि आप कभी जाएं और किरकू हॉस्पिटल को देख के आए। ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, ज्यादा पैदल नहीं चल रहा उनको, पचास मीटर कितनी दूर।
हम्म अच्छा, अपने क्षेत्र में आते थे आ, आ, भावी मुख्यमंत्री जिनका सपना बनने का, वो अपने क्षेत्र में कभी आते थे कि देख लूं कि मेरे क्षेत्र का हाल क्या है?
वो तो आपको जनता बताएगी अभी कुछ टाइम बाद कि आए कि नहीं आए।
हम्म क्योंकि कई तो है ना देहरादून ही रहते थे, मैं जानता हूं, चाहे बहुत सारे नेता हैं देहरादून रहते थे, वो देहरादून से अपने क्षेत्र में तभी जाते जब चुनाव होता है।
जी
तो अब आ रहे हैं महाराज जी की नहीं आ रहे चौबट्टा खाल में?
अभी तो चुनाव आ गए हैं सर, सब आएंगे अभी तो, फिलहाल तो सभी आ रहे हैं मेरे ख्याल से।
हम्म
पिछले चार साल में भले ही ना दिखे हो कोई, पर अब तो सब दिख रहे हैं क्षेत्र में।
अच्छा, और शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में कुछ किया आपके विधानसभा क्षेत्र में चौबट्टा खाल में?
नहीं, जैसे चौपटा का नाम है वैसे चौपट हो रहा है हर हर जगह से, मुझे तो ये लगता है पिछले चार साल में।
हम्म
जी
और उनकी तो धर्म पत्नी भी विधायक रही, तो मैं इसलिए कुछ महिलाओं के कल्याण को लेकर कुछ किया उन्होंने
जी अमृत नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता कि महिलाएं बहुत नाराज है। सबसे पहले तो जो आ, महिलाओं की मेन समस्या है, जंगली जानवर बहुत हो, हो गए हैं। अगर महिलाएं जी जी कुछ बोती हैं तो सुअर, बंदर, लंगूर सब खत्म कर जाते हैं।
चौबट्टा खाल में? हम्म अच्छा, वो तो खैर मेरे को सुनने में आया था कि टिहरी में टाइटैनिक चलाने वाले थे वो, और अपनी विधानसभा क्षेत्र में ये हाल है आप बता रही हैं। लेकिन एक बात मैं आपसे जानना चाह रहा था, और स्कूल है वहां पर चौबट्टा खाल में, शिक्षा की व्यवस्था कैसी है
शिक्षा की व्यवस्था कुछ खास ठीक नहीं है, इसमें बहुत काम करने की आवश्यकता है मुझे लगता है।
शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में?
जी, सड़क हो गई, शिक्षा हो गई, वो अभी आपने एक विवाद हुआ था माननीय महाराज जी का, उस रोड पे चौरा मोटर मार्ग है, वहाँ पे एक विवाद भी हुआ था, क्योंकि जो वहाँ पे जो रोड हो रही थी, डामरीकरण जो हो रहा था, तो ग्रामीणों ने विरोध किया था कि डामरीकरण जो है वो सही ढंग से नहीं हो पा रहा है, तो उन्होंने विरोध भी किया था, तो महाराज जी ने उल्टा मुकदमा कर दिया था उन ग्रामीणों पर, जो अभी भी चल रहा है।
ठीक जी। अच्छा अच्छा, मैं ये चाहता हूं आपसे आ, कि सजवान जी, आपसे मेरी दरख्वास्त है कि इस वक्त अगर आपको विधायक सुन रहे हो, जनप्रतिनिधि सुन रहे हो, तो आप चौबट्टा खाल की सबसे बड़ी कौन सी समस्या है जिसका समाधान करवाना चाह रही हैं?
सर सबसे बड़ी समस्या वही है, बेरोजगारी है, वही स्वास्थ्य शिक्षाएं, जो जो स्वास्थ्य है वो बहुत जरूरी है। हॉस्पिटल्स नहीं है हमारे यहाँ, जंगली जानवरों की समस्या बहुत ज्यादा है, कहीं पानी की समस्याएं हैं। रोड तो मुझे लग रहा है ठीक ठीक है लगभग, पर डामरीकरण कुछ कुछ जगह का अभी डामरीकरण जहाँ होना है वहाँ नहीं हो पाया पच्चीस साल से।
हम्म
कुछ
कभी आप लोग, क्योंकि वो तो महाराज जी है ना, महाराज महाराज चुनाव समझ रहे हैं ना आप, तो कभी आप लोग उनके पास गए अपनी फरियाद लेकर कि महाराज जी कुछ समस्याओं का समाधान कर दीजिए?
जी
कभी कोशिश की?
हमारे क्षेत्र पर हम उनके पास जाएंगे, बाकी किसके पास जाएंगे?
तो बोलना, मैं जवाब देता हूँ इसका।
हम्म
भगवान भाई मैं देखूंगा सर, मैं
कभी कोशिश की आपने सजवान जी?
बहुत बार, बहुत बार।
महाराज जी के उसमें थोड़ा सा मैं बता सकता हूँ।
जी महाराज जी क्या, पंत जी क्या क्या आपने?
देखिए, महाराज जी तो भारी भरकम मंत्री हैं, खुद भी उनका वजन भी बहुत भारी भरकम है, ये तो निश्चित तौर पे सच है। लेकिन जिस तरह से अभी सजवान जी ने बताया, इनका जिला पंचायत क्षेत्र है कोटा चौंतीस कोटा, वहां पे सड़कों के नाम पे महिलाओं ने विरोध किया कि आप हमारी सड़क थोड़ा ठीक करा दीजिए, करा दो।
हम्म अच्छा,
उनकी फ्लीट जारी थी, महिलाओं ने विरोध किया। अब आप सोचिए, विरोध भी उसी का किया जाता है जिससे आपसे उम्मीदें होती हैं।
हम्म
आप पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हैं, पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं आप, आपका विरोध जायज है भाई, विरोध आप ही का तो करेंगे, किसी और मंत्री का नहीं करेंगे।
बिल्कुल। हम्म हम्म
अब इन्होंने क्या करा, जो इनके पी आर ओ है राय सिंह जी, इन्होंने ग्रामीणों पे, महिलाओं पे मुकदमे दर्ज कर दिए। अब आप सोचिए, उन्होंने गाड़ी रोकी तो थी, अपनी बात रखनी तो चाहिए थी।
अच्छा।
अब आप सोचिए किस उससे वो दोबारा चुनाव लड़ने के लिए आते हैं। जब आप ग्रामीणों की मांगे पूरी नहीं कर सकते, जब वो अपनी मांग रखते हैं तो आप उन पे मुकदमे दर्ज कर देते हैं।
हम्म
तो ये कहाँ का महिला सशक्तिकरण? आपकी सरकार कहती है कि महिला सुरक्षा, बेटी बचाओ बेटी बेटी पढ़ाओ, तमाम तरह की खाली ये जुमले होते हैं इनके, खाली इनकी वो होती है वोट बटोरने का वो होता है।
हम्म
एक्चुअल धरातल पे ना महिलाओं का सम्मान होता। आप इसका प्रत्यक्ष उदाहरण देख सकते हैं कि महिलाओं पे मुकदमे दर्ज कर दिए।
हम्म
वो क्षेत्र मेरा भी है, गांव मेरा भी वहीं पड़ता है।
हाँ।
मुझे अफसोस इस बात का कि आपसे सिर्फ उन्होंने उम्मीद ही तो की थी, आपसे अपनी बात तो रखनी चाहिए थी, आपने विरोध उसके चक्कर में उन पे मुकदमे दर्ज कर दिए।
हम्म हम्म
तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं। महाराज जी बिल्कुल पांच साल में फेलियर हुए हैं यहाँ पे, ठीक है।
हम्म
रेल पुरुष भले ही वो हैं, पर मुझे लगता नहीं कि इस पांच साल में अब आने वाले उसमें जनता उनको चुनेगी। जी
कुछ लोग पंत जी पंत जी एक उदाहरण देता हूं, कुछ लोग विधायक बनने के लिए चुनाव नहीं लड़ते, कुछ लोग मुख्यमंत्री बनने के लिए भी चुनाव लड़ते हैं, समझ रहे हैं ना सर?
देखिए, मुख्यमंत्री तो उनका सपना सपना ही रह जाएगा, मुझे लगता नहीं कि उनका सपना पूरा हो पाएगा, क्योंकि भाजपा एक ऐसी पार्टी है जहां पे उसका करियर चौपट कर दिया जाता है। आप देखिए कि भाजपा कभी भी नहीं चाहेगी जो कांग्रेस से आए हुए हैं उनको मुख्यमंत्री बना दिया जाए, और वहां पे कांग्रेस से जितने भी गए वो मुख्यमंत्री का लालच लेकर के गए, लेकिन एक भी मुख्यमंत्री नहीं बना और ना वो उनको आगे बनाएंगे।
हम्म
वो विधायक बन जाए इस बार चौबट्टा खाल से, वही काफी है।
मेरे साथ इस इस समय मैं थोड़ा माफी चाहता हूँ, पंत जी को काटना पड़ रहा है, क्योंकि मेरे साथ युवा, क्योंकि कहा जाता है ना युवा, युवा की वोटर लिस्ट में जो होता है तो युवा को बेहतर कौन जानता है, क्योंकि युवा अगर हमारी विधानसभा से जुड़ते हैं या युवा जुड़ते हैं तो कोहली मेरे साथ स्थानीय एक बालक है इस पे जुड़े, तो आप क्या कहेंगे क्षेत्रीय जनता के समय, आप नाम बताइए अपना।
जी हम्म
मेरा नाम विमल सिंह कोहली है, विधानसभा अध्यक्ष चौबट्टा खाल कांग्रेस। क्षेत्रीय जनता की समस्याएं यहाँ पे जो महाराज जी को क्षेत्रीय जनता ने प्यार और समर्थन दिया, उनको विधानसभा में पहुंचाया और मंत्रालय उनके पास पहुंचा। पर्यटन मंत्री रहे, लोक निर्माण विभाग उनके पास है, लेकिन क्षेत्र में उनका कार्य शून्य है।
हम्म
युवाओं के लिए अगर वो चाहते तो अगर चौबट्टा खाल में जहाँ के वो प्रतिनिधि हैं, अगर पर्यटन से अगर कुछ करना चाहते तो पर्यटन से कई योजनाएं, कई
मित्र, मैं यही बात आपसे जानना चाह रहा था, पर्यटन के क्षेत्र में कुछ किया माननीय मंत्री जी ने?
माननीय मंत्री जी ने पर्यटन के क्षेत्र में यहाँ पे मंत्री जी का कार्य शून्य है। मंत्री जी ने यहाँ पे कुछ कार्य नहीं किया। अगर मंत्री जी चाहते तो पर्यटन के क्षेत्र से यहाँ के युवाओं को रोजगार दे सकते थे।
हम्म
हमारे यहाँ पे चौकोट गढ़ी है, इसको यहाँ पे युवाओं को रोजगार दिया जा सकता था। जो उन्होंने कहा कि दीवा देवी भगवती के लिए रोपवे, वो अभी तक पूरा नहीं हुआ। जो सतपुली की उन्होंने झील झील का वादा किया था, वो अभी धरातल पे कहीं कहीं काम नहीं है उसका।
हम्म
और जहाँ तक उन्होंने कही थी स्यूसी में हम झील बनाएंगे, पर्यटन को बढ़ावा देंगे, कहीं नहीं। सतपाल महाराज जी आज कहते हैं कि हमने हरिद्वार में ये किया, ऋषिकेश में ये किया, कर्णप्रयाग में ये किया।
हम्म
अरे भाई साहब, आप विधायक चौबट्टा खाल में हैं, आपने चौबट्टा खाल के लिए आकर किया क्या है? यहाँ की जनता त्रस्त है, जनता आप, आपके पास शिकायत है तो आप।
जनता त्रस्त है। अब आपके मंत्री जी कुछ नहीं कर रहे, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन मेरे सहयोगी बहुत मेहनत कर रहे हैं। भगवान जी, भगवान जी thank you so much, आपने वहां की आवाम की आवाज को हम तक पहुंचाया। अपना भी ख्याल रखिए, कोरोना काल है, परिवार का भी ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया भगवान जी आपका भी। तो ये थे हमारे साथ हमारे सहयोगी ग्राउंड जीरो से, तमाम लोग उनके साथ जुड़े हुए थे जिन्होंने अपने अपने विधानसभा क्षेत्र का हाल बांटा हमसे, दिल का दर्द बता रहे हैं कि विकास के दावे हुए लेकिन हकीकत क्या है वो आपने सुन भी ली। ये कोशिश है हमारी गांव तक पहुंचने की, जो विकास के दावे हैं ना वो हकीकत क्या है, गांव पहुंचते पहुंचते हाफ जाते हैं, विकास हाफ जाता है गांव तक पहुंचते पहुंचते। अभी युवा भी है लेकिन फिर भी हाफ जाता है। अब सोचिए, ये है उत्तराखंड की असली तस्वीर, दावों के इतर, विज्ञापनों के इतर हकीकत। यही कोशिश आगे भी जारी रहेगी। अगली बार होगी एक नई विधानसभा सीट का हाल दिखाएंगे आपको। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।